हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, कई बार ऐसा होता है कि हमारे बाथरूम और किचन के नल में रेगुलर पानी के यूज़ के कारण इसमें बहुत सारी खार और पानी के धब्बे हो जाते हैं जो कि आसानी से नहीं छूटते हैं। तो आज मैं इसको आसानी से छुड़वाने का एक आसान ट्रिक बताऊंगी। तो इसके लिए हमें सबसे पहले एक कटोरी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कटोरी ले लिया है और यहाँ पर मैं कम क्वांटिटी में बना रही हूँ, आप लोग ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए सोडा। तो यहाँ पर मैंने लिया है मीठा सोडा, एक चम्मच करीबन सोडा लिया है मैंने। और फ्रेंड्स, अब हमें चाहिए विनेगर। तो यहाँ पर देखिए मैंने विनेगर लिया है, तो मैं इसमें से दो चम्मच करीबन विनेगर सोडा के अंदर डाल दूँगी। तो देखिए सोडा के अंदर विनेगर डालने के बाद ये दोनों आपस में एक्टिवेट हो रहे हैं, देखिए। तो अब हमें फ्रेंड्स चाहिए नींबू। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा नींबू का रस। तो फ्रेंड्स, नींबू के रस से होगा ये कि पीतल का नल हो या स्टील का या तांबे का, बहुत ही आसानी से ये चमक जाएंगे। तो और फ्रेंड्स, नींबू सोडा विनेगर को मिला के नल को साफ़ करने से बहुत हार्ड से हार्ड मेल भी आसानी से निकल जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैंने नींबू के रस को मिला लिया है। अब मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी तीनों को। तो देखिए यहाँ पर ये मिश्रण बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, इससे बाथरूम किचन कहीं के भी नल को आप साफ़ कर सकते हैं। ये दो मिनट भी नहीं लगाते नल को चमकाने में। तो अब मैं साफ़ करने वाली हूँ किचन के नल को। तो यहाँ पर मेरे किचन का नल ज़्यादा गंदा नहीं हो रहा है, तो मैं इस मिश्रण को नल के ऊपर अच्छे से लगा दूँगी और मैं इसको और मैं ज़्यादा रगड़ूंगी नहीं, बस इसको लगाकर दो चार मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी। तो देखिए यहाँ पर लगा लिया है मैंने, अब दो चार मिनट में छोड़ दूंगी। तो फ्रेंड्स, दो चार मिनट बाद मैं एक पॉलीथीन ले लूँगी, क्योंकि यहाँ पर मुझे जाली यूज़ नहीं करना है, क्योंकि जाली से नल में स्क्रैच आ जाएंगे, इसलिए मैंने यहाँ पर एक पॉलीथीन लिया है और हमें ज़्यादा रगड़ना तो नहीं पड़ेगा, इसलिए मैं पॉलीथीन से ही थोड़ा बहुत रगड़ लूँगी। तो देखिए यहाँ पर पॉलीथीन से ही रगड़ने पर ये नल एकदम चमक गए हैं। तो मैं अब इसे पानी से अच्छे से धो लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है। तो फ्रेंड्स, आपका नल अगर बहुत ज़्यादा भी गंदा हो तो आप इस ट्रिक को अपनाकर नल को एकदम चमका सकते हो। तो देखिए यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि नल को अभी लगाया है नया, इतने अच्छे से नल चमक रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। फिर मिलूँगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।